नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल SUPER MOTORS UK में। दोस्तों, आपकी काफ़ी डिमांड थी कि आपने जो है डिटेल्ड वीडियो नहीं बना रखा है brezza के ऊपर, तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ brezza zxi Plus जो कि टॉप मॉडल है, उसका एक रिव्यू। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं एक बार आपसे फिर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे हमें एक मोटिवेशन मिलता है और साथ ही साथ आपको नए नए वीडियोस देखने का मौका मिलता है जो भी हम अपलोड करते हैं। सबसे पहले तो मैं सबसे जो मेन हाईलाइट है इस गाड़ी की, brezza 2022 की, वो मैं आपको बताना चाहूँगा। वो हाईलाइट ये है कि इस गाड़ी में कंपनी ने जो है, मारुति ने फर्स्ट टाइम अपनी किसी गाड़ी में सनरूफ दिया है। पैनोरामिक सनरूफ नहीं है, इलेक्ट्रिक सनरूफ है, बट पहला मारुति ने जो है गाड़ी में सनरूफ दे रखा है, जो कि काफ़ी काबिल तारीफ़ है। और Vitara Brezza नाम से अब विटारा सफिक्स जो है हट चुका है, क्योंकि कंपनी ने जब इसको लॉन्च किया था इनिशियली तो विटारा नाम से इसलिए लॉन्च किया था क्योंकि इनकी एक गाड़ी आती थी ग्रैंड विटारा, जो कि नेशनल और इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी फेमस थी। तो उसी तर्ज पे brezza को एक पहचान दिलाने के लिए विटारा नाम इसके आगे से जोड़ रखा था, जो कि अब हटा दिया है क्योंकि brezza नाम जो है घर घर में काफ़ी पॉपुलर हो गया है और सबको पता है कि brezza गाड़ी जो है कैसी है और क्या इसकी परफॉर्मेंस है। तो अब ये गाड़ी का नाम सिर्फ brezza करके आता है। और आप बैक साइड से देख सकते हैं कि जो नाम है खाली brezza लिखा हुआ आ रहा है और विटारा नाम इसमें नहीं आ रहा है। और साथ ही साथ आप देख सकते हैं कि गाड़ी स्मार्ट हाइब्रिड पर लॉन्च हुई है, माइल्ड हाइब्रिड वर्जन है, जिससे कि माइलेज काफ़ी जो है गाड़ी का बढ़ गया है। और इसी वजह से आपको जो है माइलेज 19.8 किलोमीटर पर लीटर मिल रहा है, जो कि पहले 17.03 किलोमीटर पर लीटर था। चलिए फ्रंट लुक की बात कर देते हैं। गाड़ी ओवरऑल चेंज्ड है, तो मैं फ्रंट लुक से पहले शुरुआत करना चाहूँगा। आप देखेंगे हेडलाइट जो है काफ़ी कूल शेप में आ गई है, जिग-जैग शेप में आ गई है और डबल बैरल में आपको मिलेगी। साथ ही साथ आप फ्रंट की ग्रिल देख सकते हैं, ग्रिल भी आपको पूरी तरह से चेंज मिलेगी। और नीचे आप देख सकते हैं डुअल टोन में आपको नीचे जो है नीचे स्कफ प्लेट मिलती है, जो कि वाइट कलर में काफ़ी एलिगेंट लगती है गाड़ी के अंदर। और फॉग लाइट की आप देख सकते हैं हाउसिंग बहुत ही बहुत ही नीटली सी टक इन कर रखी है, एक पैटर्न सा बना हुआ है और काफ़ी सुंदर सा लगता है जो है ओवरऑल जो है लाइट को देखने में, फॉग लाइट को देखने में। साथ ही साथ आप देखेंगे कि यहाँ पर आपको कैमरा भी मिल रहा है। वो इसलिए मिल रहा है क्योंकि आपको 360 डिग्री कैमरा मिल रहा है गाड़ी में, जो कि आपको पूरा फ्रंट से लेकर बैक तक का पूरा आपको दिखाएगा। जब भी आप पार्किंग कर रहे होंगे, आप गाड़ी सामने से लगा रहे होंगे, चाहे आप गाड़ी रिवर्स करते हुए लगा रहे होंगे, तो आपको साइडों का, फ्रंट का, बैक का, सब जगह का जो है पूरा 360 डिग्री के एंगल पे आपको सारा कुछ दिखाएगा इसमें। साइड प्रोफाइल की बात कर लेते हैं और सबसे पहले साइड प्रोफाइल में जो मेन हाईलाइट फीचर्स एलॉय की तरफ देख लेते हैं। आइए, एलॉय का जो डिज़ाइन है काफ़ी बढ़िया, काफ़ी खूबसूरत है।
और पुरानी brezza से एकदम हटके डिज़ाइन है और काफ़ी फंकी लुकिंग लग रहा है, प्रिसीजन कट अलॉयज़ हैं। और आइए मैं अब डायमेंशंस की बात कर लेता हूँ। लेंथ आपकी 3995 मिलीमीटर है, जो कि सेम है पुरानी brezza की जैसी। विड्थ भी सेम है 1790 mm और हाइट इस बार जो है 45 mm बड़ी है। अब हाइट सोलह है, पहले 1640 मिलीमीटर थी। अब बात करूँगा व्हील बेस की तो 2500 का इसका व्हील बेस है, जो कि अनचेंज्ड है, सेम है। एक और कैमरा आपको मिल जाएगा ठीक ओ के नीचे, क्योंकि 360 डिग्री कैमरा है तो उसका हर डायरेक्शन में एक एक कैमरा है। एक कैमरा यहाँ पर आपको दिया है। और साथ ही साथ आपको मैं फ्यूल टैंक के बारे में बता दूँगा। फ्यूल टैंक आपको वही 48 लीटर्स का मिलता है, जो कि काफ़ी बड़ा टैंक है। लॉन्ग डिस्टेंस स्पेशली कवर करने के लिए आपको काफ़ी ज़्यादा स्टोरेज के ऑप्शन जो है मिल जाता है। और अगर ब्रेकिंग की बात करूँ तो आपको जो है फ्रंट में वेंटिलेटेड डिस्क मिल जाते हैं और बैक में आपको ड्रम ब्रेक्स मिल जाते हैं और ब्रेकिंग परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है। और टायर्स की बात करूँ तो टायर साइज़ अनचेंज्ड है, 215 60 आर सोलह इंच के टायर हैं, काफ़ी चौड़े टायर्स हैं। इंजन बे की तरफ नज़र डाल लेते हैं। आइए ज़रा क्लोज लुक में आपको दिखा दूँ मैं इंजन को, इंजन की तरफ को। काफ़ी सुंदर सा इंजन दिखता है और इंजन जो है अब के फिफ्टीन बी से के फिफ्टीन सी हो गया है और डुअल जेट में हो गया है, तो काफ़ी रिफाइनमेंट आपको मिलेगा और एवरेज भी आपको अच्छा प्रोवाइड हो रहा है। देख सकते हैं आप इंजन की तरफ को। और अगर मैं पावर फिगर की बात करूँ तो पावर आपको जो है 102 bhp की मिलेगी। पहले 103 bhp थी, अब 1 bhp कम की गई है। और टॉर्क अब 136.8 न्यूटन मीटर है, पहले 138 न्यूटन मीटर न्यूटन मीटर का टॉर्क था। कलर ऑप्शंस की बात करूँ तो आपको चार कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, exuberant blue, magma grey, splendid silver, pearl arctic white. और जो मेरे सामने कलर है ये मैग्मा ग्रे कलर में है। और बात कर लेते हैं बूट की। देख सकते हैं आप बूट काफ़ी शानदार आपको दिखाई देता है, काफ़ी स्पेशियस है, काफ़ी प्रैक्टिकल है। 328 लीटर्स का इसका स्पेस है। और देख सकते हैं आप स्पेयर टायर भी आपको सेम डायमेंशंस का मिलेगा, 215 60 आर सिक्सटीन का, बट आपको एलॉय नहीं मिलेगा इसमें, आपको बेसिक मिलेगा स्टील व्हील में। और आप एंटीना की तरफ को देखेंगे तो एंटीना अब काफ़ी कूल हो गया है। शार्क फिन एंटीना कंपनी इसको बोलती है, शार्क के फिन जैसा ही दिखता है और काफ़ी जो है इसकी रीच भी काफ़ी अच्छी है। तो एफएम का जो रिसेप्शन है काफ़ी आपको अच्छा मिलेगा और जो डंडे वाला जो एफएम होता था उससे भी आपको मुक्ति मिलेगी। आइए नज़र मार लेते हैं इंटीरियर की तरफ को। आपको ऑल न्यू इंटीरियर मिलता है और पूरे तरह से इंटीरियर जो है आपको चेंज मिलेगा। सबसे पहले तो जो दिखने में काफ़ी जो सुंदर लगता है वो इसका डुअल टोन ऑप्शन है। इसमें आपको लेदर ब्राउन और ब्लैक टोन में पूरी गाड़ी का जो इंटीरियर है वो आपको दिखाई देगा।
साथ ही साथ आप देख सकते हैं आपको नाइन इंच की टच स्क्रीन मिल रही है, जो कि आपको टेलीमेटिक्स के साथ मिलती है। जैसे Hyundai venue का आपने देखा होगा, उसमें काफ़ी कनेक्टेड फीचर्स थे, जिसमें आप जो है काफ़ी कुछ जो है अपने मोबाइल के जो है ऐप की मदद से कंट्रोल कर सकते हैं गाड़ी में। और बलेनो की तर्ज पे ही जो है टच स्क्रीन आपको जो है थोड़ा सा ऊपर उठी हुई जो है इसमें देखने को मिलेगी, जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग लगती है गाड़ी। और उठी हुई इसी टच स्क्रीन एक अलग सा एक फील देती है गाड़ी में। और साथ ही साथ जो ये टच स्क्रीन है, वो आपकी आर्क में साउंड इफेक्ट से भी लेस है, तो जो है आपको साउंड क्वालिटी काफ़ी डिसेंट देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हैं कि जो एसी के कंट्रोल्स हैं वो काफ़ी आपको जो है सुंदर दिखाई देते हैं। स्टाइल चेंज्ड है, बलेनो की स्टाइल पे आपको मिल रहे हैं, जो कि काफ़ी ट्रेंडिंग से लगते हैं। साथ ही साथ आपको गाड़ी में वायरलेस चार्जर भी मिलेगा। यहाँ पर अपना फ़ोन आप प्लेस कर सकते हैं। अगर आपका फ़ोन वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है तो आपका फ़ोन चार्ज होने लग जाएगा। साथ ही साथ आपको फाइव स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है और आपको फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग मिल जाता है, जो कि काफ़ी फंकी लुकिंग सा है। साथ ही साथ आपको स्टेयरिंग पे कंट्रोल्स मिल जाते हैं और क्रूज़ कंट्रोल जो यहाँ पर जो लिखा रहता था वो अब लिखा नहीं रहता है, यहाँ पर सिंबल बना रहता है कि स्पीड जो यहाँ पर आपको सेट लॉक करने का है। तो इससे आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर क्रूज़ कंट्रोल है। साथ ही साथ आपको स्पीड का इसमें क्रूज़ कंट्रोल की सेट करने का यहाँ पर ऑप्शंस दिखाई देते हैं। और एमआईडी की तरफ आप देख सकते हैं, काफ़ी कूल सी दिखने वाली एमआईडी हो गई है अब, और पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा आपको स्टाइलिश एमआईडी दिखाई देगी। साथ ही साथ आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर स्पीडोमीटर, जिसके साथ में आपको स्मार्ट हाइब्रिड लिखा हुआ दिखाई देता है, जो कि काफ़ी कूल सा लग रहा है देखने में भी। और साथ ही साथ आपको इसमें है इंजन के बारे में चीज़ें भी पता लगती रहेंगी, जैसे आपका जो एस एच वी एस की बैटरी है कितना चार्ज हो गई है, आपको यहाँ पर दिखाई देगा। साथ ही साथ ये बटन आपको दबाने पर अलग अलग फीचर्स फंक्शंस आपको दिखेंगे, जैसे कि आपको जो है फ्यूल इकोनॉमी दिखेगी, आपको रेंज पता लग जाएगी कि आप कितना और चल सकते हैं करंट फ्यूल पे। चलिए गाड़ी के मेन हाईलाइट की तरफ को भी एक बार नज़र डाल लेते हैं। आप देखेंगे, आप स्क्रीन पे देखिए, है ना काफ़ी ट्रेंडी सी और काफ़ी जो है आपको इसमें मज़ा आने वाला है। जी हाँ, ये मारुति की पहली गाड़ी है जो आपको सनरूफ देने के लिए जा रही है। पैनोरामिक सनरूफ तो नहीं है, पैनो पैनोरामिक सनरूफ जो है वो ग्रैंड विटारा जो अपकमिंग है उसमें आ रहा है, बट इलेक्ट्रिक सनरूफ है और काफ़ी बढ़िया है और काफ़ी जो है मज़ा आने वाला है आपको इसमें। इस तरह से आप दबाएंगे तो ग्लास आपको दिखेगा, इसको मून रूफ कहा जाता है। ये मून रूफ भी आपको देखने को मिलेगी। और इसको क्लोज़ करना है तो वापस आपको यहाँ से ऐसे खींच के इसको ऐसे बंद करना पड़ेगा। और ट्विटर की लोकेशन भी आप देख सकते हैं, काफ़ी जो है बढ़िया है, काफ़ी सुंदर दिखाई देता है ट्विटर का जो एक शेप है। और आपको फ्रंट में भी जो है आपका खास ख्याल रखा गया है, फ्रंट में भी आपको जो है आर्मरेस्ट दिया गया है। साथ ही साथ इसमें आपको स्टोरेज स्पेस भी मिलेगी। इसको यहाँ से बटन को दबाएंगे तो आप इसको ऐसे ओपन कर सकते हैं।
और इसको क्लोज़ करके आप जो है आगे को स्लाइड भी कर सकते हैं इस तरह से। तो काफ़ी आपका ख्याल रखा गया है आपके जो है कंफर्ट का। और इस जगह भी आपको सॉफ्ट टच में आर्मरेस्ट मिल जाएगा, जिससे आपकी कोहनी जो है इरिटेट ना हो। और काफ़ी जो है कंफर्टेबल लग रहा है इसमें अपने हाथ को ऐसे इस तरह से रख के। और इस बार आपका सेफ्टी का भी खास खास जो है ध्यान रखा हुआ है, इसलिए आपको जो है अब छः एयरबैग मिलेंगे। दो एयरबैग तो आपके फ्रंट में आपको मिल जाएंगे, दो आपको कर्टेन मिल जाएंगे और साथ ही साथ दो आपको यहाँ साइड में, सीट के साइड में मिल जाएंगे, जो कि काफ़ी काबिल तारीफ़ है। और एयरबैग के साथ ही आपको A B S with E B D, brake assist, electronic stability program और हिल होल्ड जैसे तमाम सेफ्टी फीचर आपको मिल रहे हैं, जो कि गाड़ी को बिल्कुल एक फीचर लोडेड गाड़ी बना देते हैं। और साथ ही साथ आपको बैक में पैसेंजरों का भी काफ़ी कंफर्ट का ध्यान रखा हुआ है, इसलिए आपको रियर एसी में वेंट भी मिल रहे हैं। और साथ ही साथ आपको डुअल चार्जिंग सॉकेट्स मिल रहे हैं, यानी कि अब दो दो चार्जिंग सॉकेट हैं आपके पास, जिससे कि पीछे के जो है सारे पैसेंजर्स अपना फ़ोन आराम से चार्ज कर सकते हैं। और एक आपको चार्जिंग सॉकेट फ्रंट में भी दिया गया है। और सामने आप देख सकते हैं आपको एच यू डी जो कि हेड्स अप डिस्प्ले है वो दिखाई देगा। और इस जगह से आप जो है इस बटन से इसको ऑन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको बटन दिया गया है, इसको प्रेस करके यहाँ से ऑन हो जाएगा। और यहाँ पर आप जो है इसको अगर आप दबाते रहेंगे तो आपको डिफरेंट डिफरेंट कंट्रोल्स दिखेंगे, जैसे कि आपकी भी स्पीड कितनी है और बैटरी एस एच यू एस की कितनी चार्ज हो गई है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, जिससे कि आपको बार बार नीचे नहीं देखना पड़ता आप कौन सी स्पीड वगैरह पर चल रहे हैं, कौन से क्या आपको फंक्शन है। तो ये आपको जो है एक्सीडेंट से आपको प्रिवेंट करने में भी काफ़ी जो है बचाने में काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। और जी हाँ, फ्यूल जो है आपको ओपन करने का यहाँ से दिया गया है, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं कि फ्यूल का वो कंट्रोल कहाँ पर गया। बात अगर मैं करता हूँ वारंटी की, तो आपको दो साल चालीस हज़ार की आपको इनिशियल वारंटी मिलती है, जिसे आप बाद में एक्सटेंड भी करवा सकते हैं और या तो जब आप गाड़ी ले रहे हैं उस समय भी आप बढ़वा सकते हैं, वो आपकी चॉइस के ऊपर है। और ज़ेड एक्स आई प्लस का एक्स शोरूम जाता है बारह लाख उनतीस हज़ार नौ सौ बयालीस का। तो इसी के साथ जो है वीडियो की मैं समाप्ति करता हूँ। होप आपको जेड एक्स आई प्लस का रिव्यू काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर बनता है। मिलते हैं अगले ऐसी किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए और भारत माता की जय।